नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। राजनीति में दो नाम जिसकी राजनीतिक पहचान महज congress परिवार को निचले स्तर की भद्दी भद्दी टिप्पणी करना, congress को, Rahul Gandhi को मजाक उड़ाना, उनको लेकर आपत्तिजनक जो है बयानबाजी करना, उनका यही काम है, यही इनकी राजनीतिक विरासत है, यही इनकी राजनीतिक पहचान है। congress, सोनिया गांधी और Rahul Gandhi, इन तीनों को जो है घेरना और निचले स्तर का बयान देना। दो नेता हैं, एक है Kangna ranaut, झांसी की रानी कही जाती है बॉलीवुड की, एक Kangna ranaut है और एक है smriti Irani. तो ये दो ऐसे नेता हैं जिनकी राजनीतिक जो लोकप्रियता है वो इसलिए है क्योंकि वो Rahul Gandhi को जो है निचले स्तर का बयानबाजी करती हैं, अनाप शनाप बयान देती हैं congress को लेकर। 2014 में देश आजाद हुआ, इस तरह के बयान, शहजादे जैसे बयान, तो एक लीडर ऑपोजिशन को लेकर के इस तरह के बयान जो है ये दो नेता देते हैं। इनकी यही पहचान है कि congress परिवार को कोसना है, इनका भर दिन यही काम है। लेकिन उसमें से ये दो नेता Kangna ranaut और smriti Irani में एक नेता का हृदय परिवर्तन हो गया है। आपको पता चलेगा तो आप चौंक जाएंगे, smriti Irani की बात कर रहे हैं, smriti Irani का हृदय परिवर्तन हो गया, ठीक सुन रहे हैं आप। वो smriti Irani जो रा-, जो अमेठी से चुनाव हार गई Rahul Gandhi के पीए से, इस तरह की बात कही जा रही है। हालांकि पीए कहना मुनासिब नहीं होना चाहिए, एक सांसद है, माननीय सांसद है, तो कहा जाता है कि एक पीए से चुनाव जो है smriti Irani के, वो, वो Rahul Gandhi के पीए से हार गए smriti Irani. और smriti Irani का बीजेपी में कद कितना ज्यादा था आपको पता है, कई बड़े बड़े पद पे वो रही, चाहे संगठन का पद हो चाहे सरकार का पद हो, पांच पांच मंत्रालय उन्होंने संभाला अलग अलग बार। लेकिन अब स्थिति क्या है smriti Irani की आपको पता है, कहीं साइड हो गई है, पता भी नहीं कहाँ है, ना कोई बयान आता है ना खबर आती है। लेकिन इस बार खबर बन गई है क्योंकि उन्होंने बयान ऐसा दे दिया smriti Irani ने, और बयान जो है Kangna ranaut को चुप करा दिया है, समझिए कि हेकड़ी निकाल दिया है। Kangna ranaut जिस तरीके से Rahul Gandhi पे हमलावर रहती थी, Rahul Gandhi पे जिस तरीके उनकी टिपा टिप्पणी बयान आ रहे थे लगातार, किस तरीके उन्होंने इंस्टाग्राम पे भी फोटो डाल दिया था Rahul Gandhi का अपजन-, अपमानजनक फोटो तस्वीर, तो क्या Kangna ranaut Rahul Gandhi को लेकर के हालिया बयान उन्होंने दिया है, क्योंकि अभी उनका emergency फिल्म आया, उस फिल्म को कहा जा रहा है कि congress जो राज्य शासित राज्य है जहां सरकार है वहां तो बैन होना ही है, पंजाब में भी बैन होना है, और हाईकोर्ट से नोटिस भी आ गया, बैन की खबर है, कहीं कट लगने की बात कही जा रही है। इसको लेकर Kangna ranaut परेशान तो है। लेकिन अब आते हैं हृदय परिवर्तन। हृदय परिवर्तन smriti Irani का हुआ और smriti Irani ने Kangna ranaut की हेकड़ी निकाल दी। मतलब सिर्फ Kangna ranaut ही नहीं, बीजेपी के तमाम बड़े नेता जो Rahul Gandhi को जो हल्के में ले रहे थे, लीडर ऑपोजिशन की बात को सीरियस गंभीरता से नहीं ले रहे थे, लेकिन smriti Irani ने बयान ने बता दिया कि Rahul Gandhi कितने गंभीर हैं और क्या है हृदय परिवर्तन smriti Irani का हुआ। पहले हालिया बयान एक बार आप गौर कर लीजिए Kangna ranaut का क्या कुछ उन्होंने दिया है। emergency एक्ट्रेस Kangna ranaut ने Rahul Gandhi को लिया आड़े हाथ, कहा घर जाकर टॉम एंड जेरी देखते हैं।
तो smriti Irani, इसका माफ कीजिए, Kangna ranaut का कहना है कि rahul gandhi घर जाके टॉम एंड जेरी देखते हैं। तो ये बयान जो है Kangna ranaut का। दूसरा देखिए, rahul gandhi ड्रग्स लेते हैं, Kangna ranaut ने congress सांसद पर दिया बड़ा बयान। अब सोचिए, मतलब ये कह सकते हैं कि Kangna ranaut राजनीति में एक नाबालिग नेता हैं। इस तरह के बयान कि rahul gandhi ड्रग्स से लेते हैं, मतलब किसी नेता ने इस तरह का बयान, चाहे वो कितना अंगूठा छाप नेता ही क्यों ना हो, वो इस तरह का बयान तो नहीं देता है कि rahul gandhi ड्रग्स लेते। तीसरा देखिए, उनका टेस्ट होना चाहिए कि किस ड्रग्स का इंजेक्शन करते लेते हैं। rahul gandhi के सिर्फ, अ, बारात वाले बयान पर बोली कंगना। तो ये हालिया बयान Kangna ranaut का है। दूसरा देखिए, rahul gandhi वैसे ही बोलते हैं जितना उनकी समझ है। तो कुल मिलाकर Kangna ranaut के इस तरह के बयान आते हैं, मतलब Kangna ranaut हमलावर है। अभी emergency फिल्म आई है, उसको लेकर भी वो परेशान है। लेकिन अब जवाब smriti Irani ने दिया, उस, उनका जवाब देख लीजिए उन्होंने क्या कहा है। और smriti Irani के इस हृदय परिवर्तन ने चौंका दिया है सबको कि आखिर smriti Irani का ये हृदय परिवर्तन क्यों हो गया। और ये हृदय smriti Irani जो है पूरे बीजेपी को संकेत दे रही है, Kangna ranaut जैसे नेताओं को संकेत दे रही है कि rahul gandhi को तुम हल्के में मत लो। मतलब चुप्पी जो है सबके मुंह पे टेप लगाने का काम जो है smriti Irani ने कर दिया। हालांकि धुर विरोधी रही है, rahul gandhi को लेकर बहुत सारे उन्होंने बयान दिया। जब rahul gandhi की संसद सदस्यता जो रद्द हो गई, उसके बाद rahul gandhi को बंगला खाली करना पड़ा। उसके बाद किस तरीके से जो है smriti Irani rahul gandhi का मजाक उड़ाती थी, वो सब आपको याद है। शहजादा बुलाती थी, वो भी आपको याद है। लेकिन ये भी आपको याद होगा कि जब smriti Irani चुनाव हार गई, उसके बाद smriti Irani का बंगला खाली करने की नौबत आई तो लोगों ने, कांग्रेसियों ने मजाक उड़ाया। तो rahul gandhi ट्वीट करते हैं। ट्वीट में rahul gandhi ने क्या कहा था कि हार जीत लगी रहती है, इस तरीके से आप मत करें, किसी का मजाक ना उड़ाएं। तो ये सपोर्ट में उस वक्त smriti Irani के rahul gandhi आए थे। और अब देखिए राहुल गा-, smriti Irani rahul gandhi के सपोर्ट में क्या कह रही हैं और किस तरीके से बीजेपी के तमाम नेता जो rahul gandhi को लेकर उलझुल बयान देते हैं, उसके मुंह पे टेप लगाना का काम जो है वो किया। देखिए पढ़िए, smriti Irani ने कहा, मुझे लगता है कि rahul gandhi की पॉलिटिक्स में चेंज आया है। उनको लगता है कि उन्होंने सफलता को चख लिया है। अगर आप देखेंगे कि कहां जाकर जाति को लेकर बोलते हैं, इतने साल की राजनीति में पहली बार वह इंस्ट्रूमेंटल बोल रहे हैं। वह संसद में, वह संसद में सफेद टी शर्ट पहनते हैं। वह जानते हैं कि इस वाइट टी शर्ट का युवा पीढ़ी पे क्या संदेश देना चाह रहे हैं। तो हम इस गलतफहमी में न रहें कि आपको अच्छा लगे, बुरा लगे या बचकाना लगे, लेकिन वह को जो भी कदम उठा रहे हैं वो अलग पॉलिटिक्स अब कर रहे हैं। तो ये हेडलाइंस देखिए, फिर हेडलाइंस भी देख लीजिए क्या, rahul gandhi बचकानी हरकतें करते हैं, कोई गलतफहमी में न रहे। एबीपी न्यूज चला रहा है कि कोई गलतफहमी में न रहे कि rahul gandhi बचकानी हरकत करते हैं। कल तक smriti Irani को लगता था rahul gandhi बचकानी हरकत करते हैं। फ्लाइंग किस को लेकर कितना विवाद हुआ कि उन्होंने हमें फ्लाइंग किस दे दिया संसद के अंदर। तो अब रा-, smriti Irani का हृदय परिवर्तन हुआ और वो क्या कह रही हैं हार के बाद कि Rahul Gandhi को जो है वो उनकी हरकतों को बचकानी हरकत आप मत समझिए, भूल करेंगे, बीजेपी भूल करेगी अगर बचकानी हरकत समझ रही है। कुल मिलाकर उनका यह संदेश था। Kangna ranaut जैसे लोगों को यह संदेश था। बीजेपी के तमाम बड़े नेता जो Rahul Gandhi को लेकर बयान देते हैं अनाप शनाप, उनको लेकर यह तमाम संदेश था कि हल्के में मत लीजिए। इस वक्त emergency फिल्म आ रही है, विवाद में है, पंजाब में भारी विरोध है, सिख समाज खुलकर विरोध कर रहा है इस फिल्म को लेकर, और Kangna ranaut की संसद सदस्यता को लेकर के भी कोर्ट में याचिका दायर कर दी गई है, तो उनकी मुश्किल तो बढ़ती हुई दिख रही है। और उस बीच smriti Irani का यह हृदय परिवर्तन राजनीति में कुछ नई आहट के संकेत है, क्योंकि क्या smriti Irani जिस तरीके से उन्हें बीजेपी साइडलाइन कर दिया, कई बड़े बड़े पद पे smriti Irani रही और अब smriti Irani कुछ भी नहीं है। 2014 में वो चुनाव हारी फिर भी, लेकिन राज्यसभा चली गई, लेकिन अभी बीजेपी का कोई आशीर्वाद जो है smriti Irani पे दिखता नहीं नजर आ रहा है। लोग ये भी कह रहे हैं कि क्या smriti Irani अपने आने वाले राजनीतिक भविष्य के लिए congress में कुछ विकल्प तलाश कर रही हैं। यही कारण है कि Rahul Gandhi को लेकर इस तरह की बयानबाजी कर रही हैं। तो इस पे आपकी क्या प्रतिक्रिया है smriti Irani के हृदय परिवर्तन को लेकर? क्या Rahul Gandhi जिस तरीके से सपोर्ट में उतरे थे smriti Irani के, जब कांग्रेसी मजाक उड़ा रहे थे, क्या उसका बदला है ये? या smriti Irani को जिस तरीके से बीजेपी साइडलाइन कर दी हार के बाद, कोई पूछ नहीं रहा है, कल तक जिसका सूरज आसमान पे था आज वो किस तरीके से ढल गया है, वो आप तस्वीर देख रहे हैं। खबरों में भी smriti Irani नहीं आती है। तो क्या राजनीतिक भविष्य congress में तलाश कर रही है smriti Irani, या smriti Irani अब जो है कोई सॉफ्ट पॉलिटिक्स खेलने की कोशिश कर रही है? उन्हें लग रहा है कि नफरत की ये राजनीति लंबे दिन तक नहीं चलेगी, इसमें लंबी कामयाबी नहीं है। क्या आपकी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इतना तो साफ है कि smriti Irani ने Rahul Gandhi को लोहा मान लिया है। smriti Irani ने उन तमाम लोगों को आईना दिखा दिया जो Rahul Gandhi को बचकानी हरकत करने वाला नेता मानते थे। वो सब तमाम चीज़ें जो है वो smriti Irani ने बता दिया। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।